जय हिंद दोस्तों, मैं अब्दुल कलाम आजाद RZ Classes में आपका स्वागत करता हूं। हम लोग पढ़ रहे थे एक्सरसाइज 3.2। 3.2 का पहला क्वेश्चन और दूसरा क्वेश्चन हो गया था। तीसरे क्वेश्चन में देखिए क्या बोल रहा है, इसका हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। तो ध्यान से आप पूरा वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आप आसानी से इन क्वेश्चन को सॉल्व कर सके और ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करिए, जिससे कि आपको आसानी से लंबे समय तक याद भी रहे और आप सॉल्व कर सकते हैं। तो कॉन्सेप्ट आप इंट्रोडक्शन पार्ट में समझ चुके हैं, अब क्वेश्चन की बारी है, तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन बोल रहा है, अनुपात A one upon A two, B one upon B two और C one upon C two की तुलना करके ज्ञात कीजिए कि निम्न समीकरण रैखिक समीकरणों के युग्म संगत हैं या असंगत। तो आपको क्वेश्चंस दिया हुआ है और आपको इन तुलना करके आपको बताना है कि ये दोनों रैखिक समीकरण संगत है या असंगत। तो याद करिए इंट्रोडक्शन पार्ट मैंने आपको बताया था कि जिन रेखाओं के हल होते हैं या जो प्रतिच्छेदी होते हैं या जो संपाती होते हैं वो संगत होते हैं, और जो रेखाएं समानांतर होती हैं और यानी कि जिनके हल नहीं होते उनको हम असंगत कहते हैं। ठीक, बस इतनी सी बात याद रखना है। फिर आपको तुलना करना, अभी हमने जस्ट पिछला वाला वीडियो पिछले वाले क्वेश्चन में हमने किया, तुलना किया A one upon A two, B one upon B two. तो A one upon A two not equal to जब B one upon B two होता है तो प्रतिच्छेदी रेखाओं के लिए होता है, और जब A one upon A two बराबर B one upon B two बराबर C one upon C two होता है तो वो किसके लिए होता है, संपाती रेखिक रेखाओं के लिए होता है। तो ये दोनों संगत की श्रेणी में होंगे, और उसके अलावा A one upon A two बराबर B one upon B two not equal to C one upon C two आता है, वो किसके लिए होगा, समांतर श्रेणी के लिए, जो कि असंगत होगा। तो आइए सबसे पहले इसको करते हैं। तो ये पहला समीकरण है, ये दूसरा समीकरण है, इनको स्टैंडर्ड फॉर्मेट में लिख लिया जाए तो three x plus two y minus five बराबर जीरो, ये आपका समीकरण एक है। A one x plus B one y plus C one बराबर जीरो से क्या करने पे, तुलना करने पे आपको ए बी सी मिलेगा। तो ए वन बराबर तीन मिल गया, बी वन बराबर दो मिल गया, सी वन बराबर आपको माइनस पांच मिल गया। ठीक, ये एक सही तरीका है तुलना करने का, आप डायरेक्ट भी कर सकते हो, इजी। पहले शुरू शुरुआत में आपको ये सब सारे चीजों को प्रैक्टिस करते रहना चाहिए। अब समीकरण दो से कर लो भैया, समीकरण दो से, समीकरण दो two x minus three y, अब देखो इस सात को इधर लेते आओ भाई माइनस, तो ये आपका A two x plus B two y plus C two बराबर जीरो से तुलना करने पर क्या मिलेगा, आसानी से आप तुलना कर सकते हो। देखो एक्स एक्स वाई वाई और यहाँ पे कांस्टेंट वैल्यू, तो ए टू बराबर आपको दो मिल गया, बी टू बराबर आपको माइनस तीन मिल गया, सी टू बराबर माइनस सात मिल गया। ठीक, अब यहां से आप क्या करेंगे, A one upon A two निकालो, A one upon A two निकालोगे तो A one upon A two, देखो ए वन आपको तीन मिला हुआ है, ए टू आपको दो मिला हुआ है, B one upon B two निकालो, बी वन आपको क्या मिला हुआ है दो, बी टू क्या मिला है माइनस तीन, सी वन upon C two, C one आपका क्या मिला है माइनस पांच, सी टू मिला माइनस सात, यानी पांच बटा सात। अब ध्यान से देखो यही बराबर नहीं है भाई, तो A one upon A two not equal to B one upon B two, ठीक। तो A one upon A two not equal to B one upon B two, ये कब होता है? जब रेखाएं प्रतिच्छेदी होती हैं। रेखाएं प्रतिच्छेदी होती हैं इसका मतलब उसके हल होते हैं। हल कितने होते हैं? अद्वितीय हल होते हैं। तो ऐसे रैखिक समीकरणों को हम क्या कहते हैं? रैखिक समीकरण युग्मों को क्या कहते हैं? संगत बोलते हैं या संगत युग्म बोलते हैं। तो आप लिखोगे अतः रैखिक समीकरण युग्म क्या है? संगत है। ठीक, बस आपका हो गया। ठीक, इसको नोट कर लीजिए। तीसरे का दूसरा क्वेश्चन, क्वेश्चन वही है, आपसे पूछ रहा है कि संगत है या असंगत है, यानी दो रैखिक समीकरण दिया हुआ है, इनका युग्म है रैखिक समीकरणों का, इनसे आपको क्या करना है? तुलना करके, किसका तुलना? A one upon A two, B one upon B two और C one upon C two, इन तीनों की तुलना करके आपको बताना है कि ये संगत है या असंगत है। तो कैसे होगा? तो पहले तो समीकरण एक से हम लोग लिखेंगे और इसको सही फॉर्मेट में, स्टैंडर्ड फॉर्मेट में लिख लेंगे थ्री वाई, और आठ को भी इधर कर देंगे तो स्टैंडर्ड फॉर्मेट हो जाएगा। इसको आप A one X plus B one Y plus C one बराबर जीरो से क्या करेंगे आप? तुलना करने पर, तो तुलना करेंगे तो आपको ए वन मिलेगा दो, बी वन मिलेगा आपको माइनस तीन, सी वन मिलेगा आपको माइनस आठ। समीकरण दो से, समीकरण दो क्या है? Four x minus six y minus nine बराबर जीरो। इसको भी स्टैंडर्ड फॉर्मेट में आपने लिख लिया, A two X plus B two Y plus C two बराबर जीरो से क्या करने पे? तुलना करने पर। अब आप तुलना करोगे तो क्या क्या मिलेगा देखो, ए टू आपको मिल गया यहाँ पे चार, बी टू आपको मिल गया माइनस छह और सी टू मिल गया आपको माइनस नाइन। ठीक, अब आप लाओ यहाँ पे अनुपात निकालो A one upon A two का, तो ए वन आपको यहां मिला है दो, ए टू आपको मिला है चार, दो बटा चार मतलब एक बटा दो, बी वन आपको मिला है और बी टू, तो बी वन देख लो आपको क्या मिला है माइनस तीन, बी टू क्या मिला है माइनस छह, माइनस माइनस से खत्म हो गया, तीन बटा छह मतलब एक बटा दो। ठीक, C one upon C two, तो सी वन आपका क्या है माइनस आठ है, सी टू क्या है माइनस नाइन है, आठ बटा नौ। अब ध्यान से आप देखो A one upon A two बराबर B one upon B two, लेकिन C one upon C two बराबर नहीं है। देखो ये दोनों एक बटा दो, लेकिन ये नहीं है। तो ये कब होता है? ये जब रेखाएं समांतर होती हैं तब क्या होता है, A one upon A two equal to B one upon B two not equal to C one upon C two. तो जब ये स्थिति आपकी आती है तो दोनों रेखाएं समानांतर होती हैं और उनका कोई हल नहीं होता। जब कोई हल नहीं होता तो वो असंगत भी होते हैं। बस इतनी सी बात याद रखना है, यानी समांतर रेखाएं असंगत होते हैं। अतः रैखिक समीकरण युग्म असंगत असंगत है। ठीक, ये पॉइंट्स आपको बताना था। उम्मीद आपको समझ में आया होगा। अगर आपको कोई दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए, और प्लीज ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलो यार। नेक्स्ट क्वेश्चन अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।